नमस्कार, BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। चिल्ड्रंस डे अथवा बाल दिवस पूरे देश में 14 नवंबर को मनाया जाता है। यह दिन भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की जयंती का प्रतीक है। बच्चों द्वारा प्यार से चाचा नेहरू कहे जाने वाले देश के प्रधानमंत्री ने बच्चों की सर्वांगीण शिक्षा की वकालत की, जिससे भविष्य में एक बेहतर समाज का निर्माण हो सके। जवाहरलाल नेहरू बच्चों को राष्ट्र की असली ताकत और समाज की नींव मानते थे।
पंडित नेहरू की मृत्यु से पहले भारत में 20 नवंबर को बाल दिवस मनाया जाता था। संयुक्त राष्ट्र द्वारा विश्व बाल दिवस के रूप में इस दिन को चिन्हित किया गया था। नेहरू की मृत्यु के बाद उनकी जयंती को भारत में बाल दिवस की तारीख के रूप में चुना गया। उन्नीस में नेहरू की जयंती को बाल दिवस के रूप में चिन्हित करने के लिए भारतीय संसद में एक प्रस्ताव पारित किया गया था। बाल दिवस का उद्देश्य पंडित नेहरू को श्रद्धांजलि देने के अलावा बच्चों के अधिकारों, देखभाल और शिक्षा के प्रति जागरूकता को बढ़ाना भी है। जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में आज के बच्चे कल का भारत बनाएंगे। जिस तरह से हम उन्हें पालेंगे वही देश का भविष्य तय करेगा। बाल दिवस मनाने के लिए स्कूल, खेल आयोजन, प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता और अन्य गतिविधियों का आयोजन करते हैं। इस दिन को खास बनाने के लिए बच्चों को खिलौने, मिठाइयाँ और उपहार भेंट किए जाते हैं। कहीं ना कहीं बाल दिवस 2021 का उत्सव और भी खास होगा, क्योंकि बच्चे महीनों बाद स्कूल लौटे हैं। कोविड 19 लॉकडाउन के चलते स्कूल बंद होने के बाद अब बच्चों का दोबारा स्कूल जाना शुरू हुआ है।
भारतीय क्रिकेट को नई ऊंचाइयां दिलाने वाले भारत के पहले टेस्ट कप्तान सी के नायडू का आज ही के दिन 14 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को निधन हुआ और उन्होंने हमेशा के लिए इस दुनिया को अलविदा कह दिया।
भारत में क्रिकेट को लेकर लोगों के अंदर बढ़ती दीवानगी किसी से नहीं छुपी हुई है। यह क्रिकेट का जुनून ही तो है कि जब इसको पसंद करने वाले इस खेल को खेलते हैं या देखते हैं तो इन्हें दुनिया के दूसरे रंग बेरंग नजर आने लगते हैं। अक्सर देखा गया कि इसी जुनून के कारण हमारे पसंदीदा खिलाड़ी मैदान पर चोटिल तक हो जाते हैं। कई बार उनकी चोटें आम होती है तो कई बार उनकी चोटें इतनी गंभीर होती है कि उनके आगे के करियर पर प्रश्न चिन्ह तक लग जाते हैं। किंतु क्या आप जानते हैं कि भारतीय क्रिकेट में एक ऐसा भी खिलाड़ी हुआ जो फिटनेस के मामले में आज भी क्रिकेट से जुड़े खिलाड़ियों के लिए एक सबक माना जाता है। ये खिलाड़ी कोई और नहीं, भारत के पहले टेस्ट कप्तान सी के नायडू थे। 31 अक्टूबर अठारह सौ पचानवे को nagpur महाराष्ट्र में सी के नायडू का जन्म हुआ। उनके दादा पेशे से वकील थे, साथ ही अखिल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी में सक्रिय भी रहे। इस लिहाज से घर की स्थिति अच्छी खासी थी। ऐसे में उनका बचपन अच्छे से बीता। 1932 में भारतीय क्रिकेट टीम के लिए कप्तान वे चुने गए। उनके लिए इससे भी बड़ी बात यह थी कि उनके हाथों में भारत के प्रथम टेस्ट मैच की कमान सौंपी गई थी।
सी के नायडू की अगुवाई में खेला गया यह मैच इंग्लैंड के विरुद्ध खेला गया था। बताते चले कि उस समय इंग्लैंड की टीम बहुत मजबूत हुआ करती थी। बावजूद इसके भारतीय टीम ने उसे कड़ी टक्कर दी। इस मैच में सी के नायडू के हाथ में फील्डिंग के दौरान दर्दनाक चोट लग गई थी। वह खेलने की स्थिति में नहीं थे। फिर उन्होंने बल्लेबाजी की और पहली पारी में 40 रन बनाए। इसके लिए उनकी खूब सराहना की गई। इस इंग्लैंड के दौरे के दौरान वह प्रथम श्रेणी के सभी 26 मैचों में हिस्सा बने। भारतीय क्रिकेट को नई ऊंचाइयां दिलाने वाला यह सितारा अंततः 14 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को हमेशा के लिए अलविदा कह गया। वह भले ही आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन जिस तरह से उन्होंने अपने छोटे से करियर में बिना चोटिल हुए क्रिकेट में अपना अहम योगदान दिया, साथ ही उम्र की बाधाओं को तोड़ते हुए एक नया कीर्तिमान गढ़ा, उसके लिए वह हमेशा याद किए जाएंगे।
डायबिटीज यानी मधुमेह आजकल एक बेहद आम बीमारी बन गई है। हर साल 14 नवंबर को वर्ल्ड डायबिटीज डे यानी विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के आंकड़ों के मुताबिक हर साल डायबिटीज के 40 लाख मरीजों की मौत हो जाती है। इस बीमारी का सबसे बड़ा कारण है खराब और बदली हुई लाइफस्टाइल। इस बीमारी को लेकर लोगों के बीच जागरूकता बढ़ना बेहद आवश्यक है। लोगों को इस बीमारी के बारे में जानकारी देने के लिए हर साल वर्ल्ड डायबिटीज डे मनाया जाता है।
विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार करीब 422 मिलियन लोग साल 2014 से डायबिटीज के मरीज हैं। इस दिन को मनाने की शुरुआत साल उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन और विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने लोगों के बीच मधुमेह के बारे में जागरूकता फैलाने के मकसद से इस दिन को मनाने की शुरुआत की थी। 14 नवंबर 1922 को इंसुलिन की खोज करने वाले वैज्ञानिक सर फ्रेडरिक बैंटिंग का जन्मदिन होता है। शरीर में शुगर की मात्रा को सही रखने में इंसुलिन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन हर साल वर्ल्ड डायबिटीज डे को मनाने के लिए एक खास थीम रखता है। ऐसा माना जाता है कि दुनिया में हर 10 में से एक एडल्ट डायबिटीज की समस्या से पीड़ित है। यह लोगों के बीच एक महामारी की तरह फैल रही है। यह दिल, दिमाग, किडनी आदि अंगों पर बहुत बुरा प्रभाव डालती है। यह कई बार बहुत जानलेवा भी साबित हो सकता है। इससे बचने के लिए आप अपनी जीवन शैली में बदलाव करने की कोशिश करें। पौष्टिक भोजन, दिनचर्या में व्यायाम और जीवन में संतुलन के जरिए खुद को डायबिटीज से दूर रखा जा सकता है।
BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।